हमारे बहुत सारे स्कूली बच्चे कैलिग्राफी याने सुलेक में काफी दिल्चस्पी रखते हैं इसके जरिये हमारी लिखावट, साफ, सुन्दर और आकरशक बनी रहती है आज जम्मु कश्मीर में इसका उप्योग लोकल कल्चर को लोकप्रिय बनाने के लिए किया जा रहा है यहां के अनंतनाक की फिर्दोसा बशीर जी उनको कैलिग्राफी में महारत हासिल है इसके जरिये बे स्थानिय संस्कृति के कई पहलूं को सामने ला रही है फिर्दोसा जी की कैलिग्राफी ने स्थानिय लोगों विशेशकर युवाओं को अपनी और आकर्शित किया है ऐसा ही एक प्रयास उधंपूर के गोरिना जी भी कर रहे हैं एक सदी से भी अधिक पुरानी सारंगी के जरिये वे डोगरा संस्कृति और विरासत के विभिन रूपों को सहजने में जूटे हैं सारंगी की धूनों के साथ वे अपने संस्कृति से जूड़ी प्राचीन कहानिया और एतिहसिक गटनाओं को दिल्चस्प तरीके से बताते हैं देश के अलग-अलग हिस्सों में भी आपको ऐसे कई असाधार लोग मिल जाएंगे जो सांस्कृतिक विरासत के सहुरक्षण के लिए आगे आए हैं करीब पचास साल से चेरियाल फोक आर्ट को लोगप्रिय बनाने में जूटे हैं तेलांगाना से जूड़ी इस कला को आगे बढ़ाने का उनका यह प्रयास अधभूत है चेरियाल पेंटिस को तयार करने की प्रक्रिया बहुती यूनिक है यह एक स्क्रोल के स्वरुप में कहानियों को सामने लाती है इसमें हमारी हिस्ट्री और माइथोलोजी की पूरी जलक मिलती है पिछले चार दसकों से वे अपने इस मिशन में लगे हुए है उनकी ये कला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और स्वच्च भारत जैसे अभ्यान से लोकों को जोडने में भी बहुत कारगर रही है साथियों अभी हम बात कर रहे थे कैसे कश्मीर की वादियों से लेकर 36 गड़ के जंगलों तक हमारी कला और संस्कृती नए नए रंग बिखेर रही है लेकिन यह बात यही खत्म नहीं होती हमारी इन कलाओं की खुश्बू दूर दूर तक फैल रही है दुनिया के अलग-अलग देशों में लोग भारतिय कला और संस्कृती से मंत्र मुग्त हो रहे जब मैं आपको उधंपूर में गुंती सारंकी की बात बता रहा था तब मुझे याद आया कि कैसे हजारों मिल दूर रूस के सहर या कुछ सक में भी भारतिय कला की मदूर दून गुंज रही है कलपना कीजिए सर्दी का एकादीन माइनस पैंसेट डिगरी तापमान चारों तरब बर्प की सफेज चादर और वहां एक थिएटर में दर्शक मंत्र मुग्ध होकर देख रहे हैं कालिदास की अभिज्ञान साकुंतलम क्या आप सोच सकते हैं दुनिया के सबसे ठंडे शहर या कुछ सक में भारतिय सहित्य की गर्म जोशी ये कलपना नहीं सच है हम सब को गर्म और आनन से भर देने वाला सच